Sila, तुम मेरी बात समझने की कोशिश करो।
फिर आप ही, मुझे आपकी बात समझ में नहीं आ रही और वैसे भी मुझे देर हो रही है ऑफिस के लिए।
तुम्हें HR director किसने बना दिया है? तुम्हें थोड़ी सी भी अकल है या नहीं?
बस समझ गई हूँ मैं, शादी का मसला होगा मेरी और क्या।
सिला, अमार गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के लिए यहाँ आया हुआ है।
तो हमारे यहाँ आए तो मेरा उससे क्या लेने देना। देखें मैं साफ बता रही हूँ, मुझे शादी नहीं करनी, मैं ऐसे ही खुश हूँ आजाद। आप लोग को ही मुबारक हो अपने शौहरों की गुलामियां करना। ओके
सिला, मेरी बात तो सुनो सिला।
खुदा हाफिज़।
हाँ जी, हुई बात सिला से?
जी नहीं करनी उसने शादी। पता नहीं क्या हो गया आजकल की लड़कियों को, शादी नहीं करनी होती।
चलो ये तो अच्छा है, कोई तो बचा।
आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे बहुत फंस गए मुझसे शादी करके।
मैंने ऐसा कब कहा है?
अंसार साहब, ये मैं ही थी जिसकी वजह से आपने जॉब के साथ साथ अपना MBA कर लिया।
जी, और जो मैंने आपकी स्टडीज में हेल्प की थी वो हिसाब बराबर?
कैसे हिसाब बराबर? मैं आपके सारे असाइनमेंट्स और क्विज पूरे करती थी, आप तो जॉब से आने के बाद बस बिस्तर पे पड़ जाते थे।
जी जी, और जो रोज़ मैं आपको ऑफिस जाते हुए पहले आपके ऑफिस ड्रॉप करता था, फिर वापसी आपको पिक करता था और फिर हम घर जाते थे, वो तो किसी खाते में नहीं है ना, जबकि आपका ऑफिस मेरे ऑफिस से काफ़ी दूर था बाय the way.
तो गाड़ी चलानी होती थी, आप कौन सा मुझे साइकिल पे पिक एंड ड्रॉप करते थे?
हीरा, तुम सिला का गुस्सा मुझ पे क्यों उतार रही हो?
तो फिर आप सिला से बात करें ना प्लीज, वो आपकी सुनती है।
नहीं यार, रहने दो ना उन्हें खुश। और मुझे लगता है कि अमार भी कोई शादी वादी नहीं करना चाहता।
लेकिन अंसार, वो जबरदस्ती बड़ी आपस से बात करके अमार की सारा से शादी करवा देंगे।
चाहे।
कुछ करें ना प्लीज।
अच्छा ठीक है, मैं करता हूँ बात।
अमार से?
सिला से, अमार से तुम बात करना।
नहीं, मैं पहले बड़ी आपा से बात करूंगी। अच्छा अब चले?
जी।
देखिए shehzadi house पीर से जुम्मा रात 7 बजे सिर्फ ग्रीन एंटरटेनमेंट पर।